जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आप सभी के studywithaimspp channel पर। अ, दोस्तों ये वीडियो, अ, पीटी के लिए जो mock test, full length mock test करवा रहा हूँ मैं, वो उसका ये चौथा वीडियो है, ठीक है। तीन ऑलरेडी, अ, पड़े हुए हैं, प्लेलिस्ट बनी हुई है, आप उसको देख लीजिए। बहुत महत्वपूर्ण महत्वपूर्ण प्रश्न हैं, इसी तरीके से प्रश्न आते हैं। उनको आप देखिए, जितना, अ, अधिक से अधिक प्रैक्टिस करेंगे ना, प्रैक्टिस आपको, अ, उसी, the more you bleed, the more you, uh, sweat in peace, the less you bleed in war. कहने का मतलब ये है कि अभी जितना आप पसीना बहाएंगे ना, उतना ही आपको कम जो है, अ, मेहनत करनी पड़ेगी जब आप एग्ज़ाम में जाएंगे, यानी कि वहाँ पर आपका जो है खून नहीं बहेगा। कहने का मतलब है कि वहाँ आपको बहुत अच्छे तरीके से आपका जो है, अ, प्रश्न होगा, ठीक है, आपको याद आएगा सब कुछ, चीज़ें सब रिकलेक्ट कर पाएंगे। तो अधिक से अधिक आप रिवाइज़ कीजिए चीज़ों को और मॉक टेस्ट लगाइए। ऐसे जैसे मैं वीडियो दे रहा हूँ, इन वीडियो को आप, अ, 1.25 में करके आप आराम से इनको, मतलब 30 मिनट 40, अ, बहुत बड़ा वीडियो होता नहीं है, 30 मिनट का वीडियो होता है, तो आप उसको 15 से 20 मिनट के बीच में देख सकते हैं। कहने का मतलब यह है कि एक मतलब पूरा कंप्लीट पैकेज इसका आपको, अ, रिवाइज हो जाएगा, ठीक है। तो ये चौथा वीडियो है, प्लीज़ लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा और, अ, बेल आइकन जरूर प्रेस कर लीजिएगा। इसका पीडीएफ चाहिए तो आप टेलीग्राम चैनल का लिंक दिया हुआ है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, उसको आप ज्वाइन कर लीजिएगा, ठीक है। चलिए शुरू करते हैं इसको फटाफट, ज़्यादा समय नहीं व्यतीत करते। अ, निम्नलिखित में से किसको चारकोलिक, चारकोलिथिक युग कहा जाता है? तो ताम्रपाषाण युग को कहा जाता है ये चारकोलिथिक, ठीक है। हर्षचरित बाणभट्ट द्वारा लिखी गई है, इसमें हर्षवर्धन के, अ, जीवन काल से संबंधित घटनाओं के बारे में पता चलता है हमें। पानीपत के तीसरा युद्ध जो हुआ था, मराठों, किसने जो है मराठों को हराया था? तो अफगानों ने हराया था, ठीक है। कब हुआ था ये? 1761 में हुआ था, ध्यान रखिएगा, ठीक है। किन के किन के बीच हुआ था? तो मराठों के बीच हुआ था और अफगानों के बीच में, ठीक। अठारह सौ सत्तावन की जो क्रांति है सर्वप्रथम कहाँ से प्रारंभ हुई थी? तो ये मेरठ से इस, अ, प्रारंभ हुई थी। इस्तमरारी बंदोबस्त किसके द्वारा लागू की गई थी? तो इस्तमरारी जो, अ, व्यवस्था है वो लॉर्ड कॉर्नवालिस द्वारा, ठीक है। निम्न महापुरुषों में कौन भारतीय जागृति का जनक कौन माना जाता है? तो राजा राम मोहन राय को माना जाता है। ये बहुत बड़े समाज सुधारक रहे हैं, तो इन, इन्हीं को जो है वो भारतीय जागरण का दूत माना जाता है या जनक माना जाता है, ठीक। याद रखिएगा इस चीज़ को क्योंकि महत्वपूर्ण है और इसी तरीके से प्रश्न पूछे भी जाते हैं। महात्मा गांधी ने 1930 में सविनय अवज्ञा आंदोलन कहाँ से प्रारंभ किया था? तो दांडी से प्रारंभ किया था। ये प्रश्न आया भी था, ये जो अपने लेखपाल वाला जो मेंस वाला एग्जाम हुआ था उसमें ये प्रश्न आया था। 1904 में क्रांतिकारी संगठन अभिनव भारत कहाँ से प्रारंभ किया गया था? महाराष्ट्र से। इस, इसको प्रारंभ किसने किया था? तो सावरकर बंधु जो थे, वीर सावरकर, उन्होंने इसको प्रारंभ किया था, अभिनव भारत। तो ये चीज़ भी ध्यान रखिएगा, क्या पता पूछ ले, ठीक है। अ, निम्नलिखित में से किस एक ने निम्नलिखित में से किस एक ने सुभाष चंद्र बोस को देश नायक कहा था? ये भी प्रश्न पूछा गया था, ये भी प्रश्न जो है लेखपाल वाले मेंस में आया था। तो ये रविन्द्रनाथ टैगोर ने कहा था। निम्नलिखित में से किस एक्ट द्वारा भारत के गवर्नर जनरल को अध्यादेश जारी करने का जो है वो शक्ति प्रदान की गई थी? तो 1861 का जो एक्ट था, इंडियन काउंसिल एक्ट, उसी के जरिए जो है वो ये अध्यादेश जारी करने की शक्ति प्रदान की गई थी। ठीक है, तो इसको भी ध्यान रखिएगा आप लोग, सारा ही ध्यान रखना है। ठीक है, तो बताने की ज़रूरत नहीं है बार बार। विश्व का सबसे ऊंचा पर्वत शिखर कौन सा है, कहाँ पे है स्थित? तो एवरेस्ट है, जो कि नेपाल में पड़ता है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट कहाँ है ये। किस ग्रह के चारों ओर वलय है, यानी कौन सा ग्रह है जिसके चारों ओर ऐसे वलय टाइप दिखता है? ठीक है, तो ये शनि, याद रखिएगा। तमिलनाडु में जाड़ों में वर्षा क्यों होती है? तो जो उत्तर पूर्वी मानसून होता है ना, लौटता हुआ जो मानसून होता है, उसी से वहाँ पर वर्षा अधिक होती है। नर्मदा किस ओर बहती है? नर्मदा, तापी, ये सब पश्चिम की ओर बहने वाली नदियाँ हैं। इधर बाकी बहुत सारी नदियाँ जो हैं वो मैक्सिमम नदियाँ जो है वो इधर ही बहती हैं। कुछ एक नदियाँ हैं जैसे नर्मदा हो गई, तापी हो गई, ठीक है, ये सारी नदियाँ हैं जो कि उधर पश्चिम में अरब सागर में जाके गिरती हैं, अदरवाइज सारा जो है बंगाल की खाड़ी में ही आके गिरती हैं। भारत वन स्थिति रिपोर्ट, जो स्थिति रिपोर्ट 2021 के अनुसार कुल वनावरण वनावरण क्षेत्र कितना है? तो ये कुल वनावरण क्षेत्र है twenty one point seven one, यानी कि आपका वनावरण और ट्री कवर दोनों अलग अलग चीज़ें और एक साथ कैसे भी करके पूछा जा सकता है। तो वनावरण पूछे तो ये है, और आपका अगर ये पूछे वृक्षावरण, वृक्षावरण टी कवर, तो उसका अलग परसेंटेज है। इसमें जो वृक्षावरण है 2.91, ठीक है, टोटल जो वनावरण है वो है 21.71 और ये जो वृक्षावरण है वो 2.91। तो दोनों को अगर आप मिलाकर देखेंगे तो 24.62, कितना? 24.62% ओवरऑल, ये याद रखिएगा। ये यूपी का भी याद रखिएगा, चूँकि यूपी का एग्ज़ाम देने जा रहे हैं आप लोग, तो यूपी का भी ध्यान रखिएगा। यूपी में जो टोटल क्षेत्रफल है उस पर कितने में वृक्षावरण और ये सब मिला के है, तो वो है 9.23, ठीक है, कितना? 9.23। उसमें वनावरण है six point one five, six point one five और ट्री कवर है, ट्री कवर पॉइंट मतलब काफ़ी कम है वो, ठीक। इसमें आप माइनस कर दीजिए, पता चल जाएगा कितना है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं।
नेक्स्ट क्या है? भारतीय आर्थिक समीक्षा कौन प्रकाशित करता है? तो ये वित्त मंत्रालय द्वारा। वित्तीय वर्ष 2020-21 में के अनुसार भारत का सबसे बड़ा जो मक्का उत्पादक राज्य कौन सा है? कर्नाटक है। आप लोग कमेंट करके बताइएगा कितने क्वेश्चंस आपके सही हुए। ठीक, जीएसटी क्या है? तो ये जीएसटी क्या है? एक निगम, ये अप्रत्यक्ष कर है। ठीक है, क्या है? अप्रत्यक्ष कर। ठीक है, चलिए नेक्स्ट देखते हैं। नीति आयोग के अध्यक्ष कौन होते हैं? तो आपको पता है कि पीएम होते हैं। ठीक, और अभी उनके सीईओ कौन है? आप कमेंट करके बताइए। भारतीय रिजर्व बैंक का राष्ट्रीयकरण कब हुआ था? उन्नीस सौ उनचास में हुआ था, याद रखिएगा। भारत में राष्ट्रीय पंचायत राज दिवस कब मनाया जाता है? 24 अप्रैल को मनाया जाता है। लोकसभा के अध्यक्ष को किस तरीके से हटाया जा सकता है? तो लोकसभा के जो सदस्य हैं उनके बहुमत द्वारा पारित संकल्प से हटाया जा सकता है उनको। निम्नलिखित में से कौन सा एक सही सुमेलित नहीं है? तो सही सुमेलित मैंने इसका वीडियो बनाया हुआ है, आप देख लीजिएगा। ठीक है, पॉलिटी वाला जो वीडियो है, ये ताबड़तोड़ रिवीजन वाला जो सीरीज़ है वो पूरा प्लेलिस्ट बनी हुई है, उसमें देख लीजिएगा आप, सब पूरा क्लियर कट मिल जाएगा आपको ये सारी चीज़ें। ये सही है, ये भी सही है, पंचायतों का गठन भी सही है, ये भी सही है, ये नहीं सही है। ठीक है, कार्यपालिका का न्यायपालिका से पृथक्करण पचास में है, आर्टिकल फिफ्टी में है, इसमें नहीं है। केंद्र राज्य के बीच किस सूची में संबंध बताया गया है? तो वो सातवीं अनुसूची में। लोकसभा का कोरम सदस्य कुल संख्या कितनी होनी चाहिए? एक बटा दस। ठीक, डी। यदि एक बर्तन में तैरती हुई बर्फ पिघलती है तो उस बर्तन के पानी पर क्या स्तर उसका बढ़ेगा या क्या होगा? तो कोई परिवर्तन नहीं होगा। आप देखिए, अगर पानी में आप बर्फ क्यूब डालिए क्या होता है? कुछ नहीं होता है, पानी ठंडा हो जाता है लेकिन उसमें कुछ, उसके जल स्तर में कोई परिवर्तन नहीं होता, ना घटता है ना बढ़ता है। सोल्डर किन धातुओं से मिलकर बनी होती है? तो टिन और सीसा से। किससे मिलकर बनी होती है? टिन और जस्ता से, सीसा से। ठीक है, टिन और सीसा। ऊष्मा का सबसे अच्छा चालक कौन सा होता है? चांदी। ठीक है, चांदी, तांबा, फिर उसके बाद तांबा आता है। निम्नलिखित में से किसको कोशिका का शक्ति गृह कहते हैं? Power house. Power house of the cell किसे कहा जाता है? माइटोकॉन्ड्रिया को कहा जाता है। माइटोकॉन्ड्रिया इसमें कौन सा है? सूत्र कणिका, मतलब खतरनाक हिंदी ऐसी लिख रखी है कि पता ही नहीं चलेगा, माइटोकॉन्ड्रिया। ठीक है, स्कर्वी एक बीमारी है, किसके कारण होती है? विटामिन सी के कारण होती है। इनका इनका नाम जो केमिकल नेम है वो भी ध्यान रखिएगा। ठीक है, तो आप कभी भी जो है आप इस तरीके के प्रश्न को पूछा जा सकता है, तो उसके लिए आप तैयार रहिए। जैसे आप इनका देखिए, विटामिन सी का वैज्ञानिक नाम क्या है? एस्कॉर्बिक एसिड। क्या नाम है? जो वैज्ञानिक नाम इन द सेंस केमिकल नाम एस्कॉर्बिक एसिड है। और विटामिन के ई का मैंने बताया था टोकोफेरॉल कल। विटामिन के का फाइलोक्विनॉन करके होता है, ठीक है, क्या होता है, फाइलोक्विनॉन। और ए का विटामिन ये रेटिनॉल होता है, रतौंधी होती है इसकी कमी से। विटामिन बी का बेसिकली जो बहुत सारे जो B one B two B three ऐसे होते हैं ना, थायमीन, राइबोफ्लेविन, ये ऐसे करके होता है, ठीक है। Niacin, niacin vitamin B three है, या निकोटिनिक अम्ल भी बोलते हैं उसको। बी टू को राइबोफ्लेविन बोलते हैं, बी सेवन को बायोटिन बोलते हैं, बी सिक्स को पायरिडॉक्सिन, बी नाइन को फॉलिक एसिड। ये आप याद रखिएगा इन सब नामों को। चलिए एक थर्टी फर्स्ट नंबर देखते हैं। यदि इसमें दिया हुआ है ये, अब इस तरीके के प्रश्न में देखिए कैसे एक्स का मान पूछा है, तो एक्स का मान आप अब चूँकि इसको कैसे हल करेंगे, तो जो ये ऑप्शन दिए हुए हैं ना, इनसे आपको हल करना है। अगर आप इन इन ऑप्शनों को ट्राई करेंगे, जैसे जीरो रखेंगे तो नहीं आएगा इतना, ठीक है, एक रखेंगे तो भी नहीं आएगा, तीन रखेंगे तो आ जाएगा, तो यानी कि जो करेक्ट आंसर होगा उसका थ्री होगा, ठीक। तो ये ऐसे क्या है, आप उस चीज़ को अपने उसमें कभी-कभी ऑप्शन से भी आंसर ढूंढने की कोशिश की जाती है, तो वो भी ध्यान रखिएगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टी टू पे। दो संख्याएं एक, एक तीसरी संख्या से क्रमशः थर्टी सेवन परसेंट और थर्टी परसेंट कम है, यानी अगर कोई संख्या मान लो तीसरी संख्या सौ है तो उससे एक थर्टी सेवन कम है यानी कि सिक्सटी थ्री, और एक तीस कम है यानी कि सत्तर। तो इसमें कह रहा है कि दूसरी संख्या पहली से कितनी प्रतिशत अधिक है, यानी इससे ये कितनी प्रतिशत अधिक है। तो अगर आप देखेंगे तो seventy minus sixty three divided by sixty three कर दीजिए, डिवाइडेड बाई सिक्सटी थ्री। तो ये इसी, इसी हिसाब से आप जब सॉल्व करेंगे तो आपका आ जाएगा ये हंड्रेड बटा हंड्रेड बटा नाइन परसेंट, यानी कि इतना परसेंट वो उससे बड़ी है, ठीक। तो ये ध्यान रखिएगा। चलिए आगे, आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। हाँ ये देखिए, ये थर्टी थ्री नंबर, इसमें आप देख लीजिए इसको क्या लिख सकते हैं आप, इसको क्या लिख सकते हैं, चौदह का स्क्वायर है ये, यानी कि इसके नीचे आप उसको अंडर रूट फोर्टीन का स्क्वायर लिख सकते हैं। ऊपर फाइव सेवेंटी सिक्स है तो उसको क्या लिख सकते हैं, सोलह चौबीस का स्क्वायर है वो, चौबीस का स्क्वायर हो जाएगा वो ऊपर अंडर रूट, ठीक है। तो ये, ये भी हो जाएगा। ये टू फिफ्टी सिक्स ये क्या है, सोलह का है, सोलह का स्क्वायर हो जाएगा तो अंडर रूट सिक्सटीन का होल स्क्वायर। तो ये जब पूरा जब सॉल्व करेंगे इस तरीके से तो आपका जो आंसर आएगा वो आएगा थर्टी टू आएगा, ठीक। बारह संख्याओं का माध्य दिया हुआ है पच्चीस, ये यदि एक संख्या निकाल दी जाती है, यानी कि बारह का माध्य दिया हुआ पच्चीस, तो टोटल कितना हो जाएगा, पच्चीस इंटू बारह कर दीजिए, ठीक है, तो कितना आएगा, बारह पंचे साठ और बारह दूनी चौबीस छः तीन सौ। और बोल रहा है कि एक निकाल दी जाती है तो उनका माध्य हो जाता है बाईस, यानी कि आप एक निकाल दिया यानी ग्यारह हो गया, और ग्यारह और माध्य कितना हुआ बाईस, तो ये जब मल्टीप्लाई करिए इसको कितना होगा ये ग्यारह दूनी बाईस दो और ग्यारह बाईस दो चौबीस, यानी दो सौ बयालीस। तो पूछ रहा है कि निकाली गई संख्या ज्ञात कीजिए, यानी कि तीन सौ में से अगर आप दो सौ बयालीस माइनस कर देंगे तो कितना आएगा, देखिए कितना आएगा यहाँ पे फिफ्टी एट, यानी कि जो तीसरी जो निकाली गई संख्या है वो उसका जो है नंबर फिफ्टी एट है। चार भाइयों की औसत आयु दी है, उनके पिता को भी शामिल किए जाने पर औसत आयु चार वर्ष बढ़ जाती है, यानी कि जब चार आयु चार भाई हैं तो उनकी औसत आयु कितनी होगी, चौदह चौको छप्पन, इतनी ही होगी ना, ठीक है, मतलब उनकी कुल आयु। उनके पिता को शामिल कर लिया तो औसत आयु चार वर्ष बढ़ गई, यानी कि अट्ठारह हो गई, और लोग कितने हो गए, अठारह पंचे पाँच हो गए, एक बढ़ गए ना, तो अठारह पंचे नब्बे, टोटल आयु कितनी हो गई नब्बे। अब इसमें से नब्बे में से छप्पन माइनस कर दो तो पिताजी की जो आयु है वो पता चल जाएगी। तो कितना आएगा इसमें देखिए चार और यहाँ पे तीन, यानी थर्टी फोर ईयर्स पिता की आयु। विलोम शब्द देखिए इसमें कौन सा शुद्ध नहीं है, आयात निर्यात ठीक है, पाप पुण्य ठीक है, बद्ध मुक्त ठीक है, नूतन सनातन नहीं सही है, ठीक है, नूतन सनातन ठीक नहीं है, नूतन का पुरातन होता है, सनातन नहीं, क्या होता है पुरातन। चलिए आगे बढ़ते हैं। जिसका कोई शत्रु पैदा ही नहीं हुआ है, तो जिसका शत्रु पैदा ही नहीं हुआ तो क्या हो, अजात शत्रु। निम्नलिखित में से कौन सा शब्द सूर्य का पर्यायवाची नहीं है? तो देखिए प्रभाकर भी है, दिनकर भी है, विभाकर भी है, दिनेश, दिनेश भी है, प्रभाकर, विभाकर, दिनकर, दिनेश, विभाकर नहीं है सूर्य का, ये विभाकर नहीं है, प्रभाकर ये तो है, प्रभाकर भी है, दिनकर भी है, दिनेश भी है, विभाकर नहीं होता है, ठीक है। विभाकर किसका पर्यायवाची है? विभाकर सूर्य का नहीं, चंद्रमा का है, ठीक, तो ये भी ध्यान रखिएगा। चलिए निम्नलिखित में से पुल्लिंग शब्द का चयन करना है। देखिए पुल्लिंग शब्द और ये सब चयन करने के लिए क्या है ना कि आप उसको थोड़ा सेंटेंस में प्रयोग कर लीजिए। जैसे पहिया क्या होता है, पहिया घूमता है या चलता है, तो ये ऐसे ही पता चल जाएगा आपको कि ये पुल्लिंग है। अब लिखावट यानी लिखावट लिखी जाती है या लिखावट सुंदर होती है, मझधार में अटके हुई अटकी हुई ज़िंदगी, ऐसे करके तो वो पता चल जाएगा, यानी पहिया चलता है, यानी वही है। निष्कपट निधन कपट, ठीक है, निष्कपट निधन कपट, यानी कि विसर्ग संधि, ठीक, तो पहला ए हो जाएगा इसका। चलिए आगे बढ़ते हैं। ये अब पैराग्राफ वाला आ गया है, इसको आप पढ़ लीजिए, पॉज करके वीडियो देख लीजिए, इसमें सारा पढ़ लीजिए, ठीक है। मैं आपको आंसर फटाफट बता बता देता हूँ, पढ़ लीजिए इसको, ठीक है। वीडियो को पॉज कीजिए, पढ़िए। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। तो 41 का डी, ठीक है, a bit of native essence, essence, ठीक है। 42 का बी, ठीक, रीजनल फोकस। 43 का आपका 43 का होगा डी, ठीक है। 44 का डी, 45 का ए, यानी कि ये इसमें सेलिब्रेट का आ, क्या होगा, पब्लिश और और आपका ये फोर्टी एब्सोल्यूट का क्या होगा? एब्सोल्यूट का लिमिटेड, ठीक, तो ये एंटोनिम्स हो गया इसका। कीट विज्ञान कीट हो गया, बिल्कुल सही है। जीव जीव जीवाश्म अध्ययन में क्या होगा फिर? फॉसिल्स यानी जीवाश्म। किसी विशिष्ट कूट भाषा में इनर्शिया को ये लिखा गया है, तो फ्लावर को क्या लिखा जाएगा? तो देखिए जब इसका आप ये देखेंगे ना, एक एक को छोड़कर एक जो है वो माइनस सेवन के उस पर लिखा गया है, तो इस तरीके से एक वर्ड एक जो अक्षर है वो छोड़ के माइनस सेवन माइनस सेवन करते हुए चले जाएंगे तो ये आ जाएगा। इसी तरीके से ये फ्लावर को लिखेंगे, एफ को छोड़ दीजिए, एल के बाद माइनस सेवन कर दीजिए। माइनस सेवन का मतलब हुआ कि पीछे पीछे चलिए आप, ठीक। चलिए, रानी पीयूष की बहन और कमल की बेटी है, कमल गौरव का बेटा है और आर्यन का भाई है। तो इस तरीके से जब आप इसको हल करेंगे तो ये इसमें पता चलेगा कि जो संबंध पूछा है ना कि आर्यन और पीयूष का संबंध क्या है, इसमें पूछा है ना आर्यन और पीयूष का संबंध। आप देखिए इस तरीके के प्रश्नों में क्या है कि अपने आप को इन्वॉल्व कर लिया करिए आप लोग, ठीक है। अपने आप को इन्वॉल्व इन द सेंस का मतलब है कि उस स्थान पे अपने आप को रख लो और उसके बाद वो जैसे जैसे चीज़ों को बोलता जा रहा है उस उस तरीके से अपने रिश्तेदारों को आप बिठाते जाइए उस पर, तो बहुत आसानी से आप चीज़ों को समझ पाएंगे, को रिलेट कर पाएंगे और आंसर आपको पता चल जाएगा, ठीक है। ए उनचास में देखिए इसमें दिया गया है उनचास, इसमें क्या है, अठारह अक्टूबर 2011 को रविवार था, ठीक है। 19 सितंबर 2012 को पूछ रहा है कि कौन सा दिन पड़ेगा। तो आप देखिए इधर आपको सितंबर में कितना दिन बच रहा है, इस वाले में, इसमें कितना दिन बच रहा है, अठारह है तो अक्टूबर में इकतीस होता है, तो लगभग चौदह दिन बच रहा है इसमें अठारह को लेकर के। और उधर कितना बचेगा आपका आगे, ये जो उन्नीस से लिखा हुआ तो उधर अठारह दिन बचेगा। बाकी बाकी वाले दिन जो महीने में जितने दिन होते हैं उनको जोड़ लीजिए, जोड़ने के बाद सेवन से डिवाइड कीजिए, टोटल आएगा three seven three three seven आएगा। आप इसको जब डिवाइड करेंगे ना तो आपका रिमाइंडर कितना आएगा, वन आएगा। दैट मीन्स क्या हुआ कि रिमाइंडर वन आने का मतलब हुआ कि आपका एक दिन जो ये वाला दिन दिया हुआ है, ये वाला दिन, इससे एक दिन आगे का रिमाइंडर आने का मतलब हुआ कि एक दिन आगे, यानी अगर रिमाइंडर नहीं आता तो सेम डे पड़ता, रिमाइंडर आया है तो एक दिन आगे पड़ेगा, यानी कि क्या पड़ेगा वहाँ पे, सोमवार, ठीक। चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन को, यहाँ से इधर है इस तरफ। चलिए देखिए चार शब्द दिए गए हैं जो किसी न किसी तरीके से समान है, एक जो उसमें से अलग है, तो वो जो अलग है उस चीज़ को हमें ढूंढना है। तो इसमें अभाव, समृद्धि, दरिद्रता, कंगाली, ये सब दिए हुए हैं। तो देखिए इन सब का मतलब तो एक ही हो रहा है, लेकिन ये अलग हो गया ना, समृद्धि का मतलब ही अलग हो गया, तो ये ऑड वन आउट। मार्च 2022 में भारतीय रिजर्व बैंक के गवर्नर ने रिजर्व बैंक का इनोवेशन हब कहाँ खोला था? तो ये बेंगलुरु में खोला था, ध्यान दीजिएगा, महत्वपूर्ण चीज़ है। मार्च 2022 में बाजार पूंजीकरण के संदर्भ में देश विश्व का पांचवां जो सबसे बड़ा शेयर बाजार बना तो अपना भारत है। बी, महिलाओं को पूर्ण स्वामित्व देश पूर्ण स्वामित्व वाला देश का पहला औद्योगिक जो पार्क बना है वो कहाँ पे है? हैदराबाद में। अप्रैल 2022 में छत्तीसवीं वार्षिक फोर्ब्स अरबपतियों की सूची में 2022 में मुकेश अंबानी किस स्थान पर रहे हैं? तो ये दसवें स्थान पर रहे हैं। ठीक, जनवरी 2022 में इसरो के किस संचार उपग्रह को सेवा मुक्त कर दिया गया? तो इनसेट फोर बी ए। भारत की पहली steel flag road, steel slag road कहाँ पर बनाई गई? सूरत में, गुजरात में। देश के पहले सीवीड पार्क कहाँ स्थापित किया गया? तो तमिलनाडु। डी। जून 2022 में कौन से देश ने भांग को जो है वैध करार दिया था? तो ये थाईलैंड है, जो कि इसने अपना बोला था कि हाँ ठीक है, मतलब उगा सकते हैं उस चीज़ को, भा-, भांग की खेती को करार वो कर दिया था, वैध कर दिया था थाईलैंड। भारत के पहले विश्व शांति केंद्र की स्थापना किस शहर, शहर में की गई? तो गुरुग्राम में। मई 2022 में किस राज्य में ई अधिगम योजना की शुरुआत की गई? ये हरियाणा का की योजना है। इसमें बेसिकली टैबलेट्स वगैरह जो है वो टैबलेट वगैरह बांटे जाएंगे। टैबलेट्स मतलब वो गोली नहीं, टैबलेट जो मोबाइल टैबलेट ये सब होते हैं ना, वो बांटा जाएगा। फिनलैंड की राजधानी हेलसिंकी, तो ध्यान रखिएगा। निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सही रूप से मेल खाता है? कथक, कथक केरल का है क्या? नहीं, बिल्कुल नहीं। कुचिपुड़ी उड़ीसा का है क्या? नहीं है, बिल्कुल नहीं है। भरतनाट्यम है, बिल्कुल है, तमिलनाडु का है। ठीक है। कथकली उत्तर प्रदेश का है, बिल्कुल नहीं है, तो ये गलत लिखा हुआ है। कथक यूपी का है, कथकली केरल का है, कुचिपुड़ी आंध्र प्रदेश का है, और उड़ीसा का क्या है? ओडिसी। तो वो ध्यान रखिएगा वो चीज़ों को। डब्ल्यू एफ पी जो संयुक्त राष्ट्र की खाद्य सहायता शाखा है, उसका मुख्यालय कहाँ पे है? वो रोम में है। गुदई महाराज किससे संबंधित? तबला से। साहित्य में नोबेल पुरस्कार प्राप्त करने वाले प्रथम भारतीय कौन थे? तो रविन्द्रनाथ टैगोर जी को मिला था ये। बांधों को आधुनिक भारत का मंदिर किसने कहा था? तो पंडित जवाहरलाल नेहरू ने कहा था इनको। जून 2022 में आयोजित टेनिस की ग्रैंड स्लैम प्रतियोगिता फ्रेंच ओपन 2022 के एकल पुरुष खिताब किसने जीता? तो नोवाक जोकोविच ने जीता है। ये चीज़ ध्यान रखिएगा क्योंकि ये महत्वपूर्ण है और पूछा भी जाएगा। ठीक है, ये फ्रेंच, सॉरी ये फ्रेंच है, फ्रेंच में राफेल नडाल, ठीक है, फ्रेंच वाला है। विंबलडन की बात, वो विंबलडन नोवाक जो, जोकोविच ने जीता है। ये, ये वाला फ्रेंच ओपन है, फ्रेंच ओपन का राफेल नडाल ने जीता है और हराया किसको है? कैस्पर रूड को। ये, ये कहाँ के हैं? ये राफेल नडाल तो फ्रांस के हैं, इनको, इनका याद रखिएगा। बेसिकली आप कैसे याद रखेंगे, राफेल कहाँ से हम लोगों ने खरीदा है? फ्रांस से। तो ये चीज़ याद रखिएगा, इनके आगे भी राफेल लगा हुआ है, तो राफेल नडाल कहाँ के हो गए? फ्रांस के हो गए। और इन्होंने हराया किसको था? कैस्पर रूड को। तो कैस्पर रूड कहाँ के हैं? ये नॉर्वे के हैं। तो आजकल कंट्री भी पूछ रहा है, तो वो उस लिहाज से आप इस चीज़ को याद रखिएगा, दिमाग में बिठा के रखिएगा। पुस्तक Mind master winning lessons from a champion's life, इनके लेखक का नाम है, ये विश्वनाथन आनंद की है। अप्रैल 2022 में पहला लता दीनानाथ मंगेशकर पुरस्कार ये अपने प्रधान, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी को प्रदान किया गया पहला। आईपीएल का पूछा है कि ये संस्करण खिताब किसने जीता, तो गुजरात टाइटंस ने जीता है, आपको मालूम होगा, आपने देखा भी होगा। चलिए अब देखिए यहाँ से आपको पैराग्राफ वाला है, आप पैराग्राफ पढ़ लीजिए, ये इसको होल्ड कर लीजिए, ठीक है, इसको होल्ड करके पढ़िए, आप वीडियो को पॉज कर लीजिए। चलिए बता देता हूँ मैं आपको इसको आंसर यहाँ से फिर से आगे भी बढ़ लेते हैं, ये लीजिए, ठीक है। अब मैं आपको बताता जाऊँगा, आप उस चीज़ को अपना आंसर चेक करते जाइएगा, ठीक है। तो 71 का ए, 72 का सी, 73 का ए, 74 का डी, ठीक है। घृणा मतलब वितृष्णा। अनुच्छेद का संदेश क्या है उसमें, स्वच्छता सबका कर्तव्य, यानी कि बी, 75 का बी, ठीक। इसी तरीके से ये वाला भी पढ़ लीजिए, छिहत्तर से लेकर अस्सी के बीच में ये सारी चीज़ें हैं, इसमें पढ़ लीजिए, पॉज कीजिए वीडियो को, ठीक। चलिए पढ़ लीजिए इसको, फिर मैं आपको आंसर बताता हूँ। 76 का सी, 77 का सी, 78 का ए, 79 का डी और 80 का बी, ठीक। तो ये चीज़ याद रखिएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब देखिए यहाँ से अब वो डी आई वाला ये पोर्शन शुरू हुआ, एक ग्राफ वगैरह जो भी है, इसमें जैसा जैसा बोलता जाए वैसे वैसे करते जाइए, आपको एकदम इजी तरीके से आपको ये चीज़ें समझ में आ जाएंगी, ठीक है। इससे अच्छा और कुछ को, कोई पोर्शन होता ही नहीं कि आपको ये सारी चीज़ें बहुत आसानी से समझ में आ जाएं। पिछले वर्ष की तुलना में ये जो इक्यासी से देते हैं आपको आंसर सी, ठीक है, 82 का डी, 83 का सी, 84 का ए, 85 का बी, 86 का सी। तो ये आपके ये हो गया आंसर। आप ये देख लीजिए, इसमें आय और व्यय पूछा है, तो आय कौन सा है व्यय, चूँकि ये मैंने वैसे पीडीएफ बनाया है तो आप ये चीज़ को ध्यान रखिएगा। आय ये पहले वाला है और व्यय जो है ये बाद वाला है, तो ध्यान रखिएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं, 86 से आपको बताते हैं आंसर। 86 का सी, 87 का डी, 88 का ए, 89 का डी और 90 का ए, 90 का ए, ठीक। तो ये चीज़ भी ध्यान रखिएगा आप। ये देख लीजिए 91 से ये भी वही है, सेम है। ये सबसे जो मुझे इजी लगता है वो यही 20 क्वेश्चन है। हो सकता है इनमें से एक दो क्वेश्चन ऐसे हों जो आपको ना समझ में आए, लेकिन मैक्सिमम क्वेश्चन आप कर सकते हैं। आप 15 से 18 क्वेश्चन इसमें आराम से कर सकते हैं। चलिए नेक्स्ट देखते हैं कहाँ से आपको 91 से बताते हैं। 91 से आंसर बता देते हैं इसका ए, 92 का बी, 91 का ए, 92 का बी, 93 का बी, 94 का डी, 95 का नाइन्टी फाइव का आपका सी हो जाएगा, ठीक है। चलिए ये भी देख लीजिए, उत्पादित गाड़ियों की संख्या और ये सब वर्ष दिए हुए हैं, उस हिसाब से निकालिएगा तो आपको ये सारे जो है आंसर पता चल जाएंगे। 96 का ए, 97 का डी, 98 का डी, 99 का सी, 100 का बी। तो ये आपको 100 के 100 क्वेश्चन आपके सॉल्व हो गए। आप कमेंट कीजिएगा, अगर आपको नहीं समझ में आता है तो बताइएगा, मैं आपको इसका सॉल्यूशन भी दे दूंगा। चलिए ठीक है, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।